हाई गाईज बलकुम बैक टो माई चानल दबीगिनार गर्ल तो आज मैं आपके साथ शेर करने वाले हूँ एक डियाईवाई हेर ओयल जो आपका इची स्कैल्प, डैन्रफ एन हेर फॉल को कंट्रोल करने में हेल्प करेगा और यह जो वीडियो होने वाला है यह बहुत ही हेल बहुत सारे लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया था यह वीडियो बनाने के लिए उन्हों सबको ठेंक यू मेरी तरफ से मुझे भरयोसा करने के लिए तो वीडियो को स्टार्ट करने से बढ़े प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कर देना बेल बटन को भी इट कर दे तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो डियाईवाई हैर वाईल बनाने के लिए हमने ले लिया है कुछ इंग्रिडियन्स आप देख सकते हो मैंने यहापे लिया है कोकुनट ओईल, हिबिसकस, मेथी और कैमफोर कोकुनट ओईल हमारे बालो को कैसे हील्प करता है यह अब सब जनते है चलिए, जान लेते हैं कि इबिसकस हमारे लिए क्या करते है यह हमारे बालो को जड़ से मज़बूत करता है, डेंड र्फ बेउफ करने में हैल्प करते है and also pre-mature grain को control करने में help करता है मेथी हमारे itchy scalp के उपर treat करता है और dandruff control करने में और hair को shining करने में भी help करता है और ये hair growth में भी help करता है CAMP4 में है antibacterial property जो dandruff मिटाने में हमारा help करता है और dry scalp के उपर ये moisture प्रोबाइड करता है पहने हम री viscous flour से ये stem को अलग करेंगे फिर उसके बाद हम coconut oil के अंदर सब ingredients एक साथ दे देंगे फिर इसको हम 5-10 मिनित तक boil करेंगे इसी method में ये already boil हो चुके है इसका जो गुन है वो coconut oil के अंदर आ चुके है अभी हम इसको ठंडा करने के लिए 30 मिनित रखतेंगे और उसके बाद हम इसको एक बॉटल के अंदर भर लेंगे तैयर हो गया है हमारा DIY hair fall removal and dandruff removal hair oil और इसको हम अच्छे तरीके से अपने हैर में मसाज करेंगे अच्छे रिजल्ट के लिए इसको विक में 2-3 वक्त यूज़ करें अगर आपको ये विडियो पसंदा तो इस वीडियो को एक लाइक जरू कर दीजिएगा मेरे चैनल को सब्स्क्राइब कर देना बेल प्रटिल को भी इट कर देना ताकि आने वाली कोई भी वीडियो और से मिसना हो and also you can follow me on instagram मेरा insta handle और facebook का जो लिंक है वो मैं description box में provide कर दूंगी so मैं मिलूंगी आपसे पर नेक्स वीडियो में till then take care bye bye